Audio Jungle.
Hello everyone, welcome to GovtJobKaro. So आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे Current Affairs के बारे में, और अगर आपको Current Affairs के बारे में जाननी है पूरी इंफॉर्मेशन तो बने रहे इस वीडियो के एंड तक। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कि अगर आप तैयारी कर रहे हैं गवर्नमेंट जॉब के लिए तो हमारी वेबसाइट GovtJobKaro, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वो लेकर आई आपके लिए one of the best courses, जिसकी हेल्प से आप अपने गवर्नमेंट जॉब के सपने को कर सकते हैं साकार और साथ के साथ काफी आसानी से किसी भी गवर्नमेंट जॉब को आप क्रैक कर सकते हैं। सो, अगर आपको अपनी प्रिपरेशन को करना है और ज्यादा बेहतर तो जल्दी से जल्दी विजिट कीजिए हमारी ऑफिशियल वेबसाइट एंड एनरोल कीजिए हमारे कोर्सेज को। सो, बात करेंगे Current Affairs के बारे में। तो सबसे पहला आज का हमारा करंट अफेयर है, which country is elected to UN Security Council for 2022 to 2023। तो ये क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है कि कौन सी कंट्री से जिन्हें इलेक्ट किया गया है, यानी कि चुना गया है as a UN Security Council में for the term period of 2022 से लेके 2023 तक। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है अल्बेनिया, ब्राजील, गबोन, घाना और यूएई। ये पांच कंट्रीज हैं जो कि चुनी गई हैं यूएनएससी के द्वारा। उसके बाद आपको और क्वेश्चन पूछे जाएंगे इसके अंदर मैं जब जैसे जैसे मैं आपको डिटेल में ये करंट अफेयर एक्सप्लेन करूंगी तो उसके साथ साथ मैं आपको बताऊंगी कि किस टाइप के क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं एग्जामिनेशन में। तो इस क्वेश्चन को, इस इंफॉर्मेशन को आपने ध्यान से सुनना है और ध्यान के साथ लिखना चाहो तो आप लिख भी सकते हो और ध्यान से इसको समझना भी है। तो कौन कौन सी कंट्रीज है जिन्हें चुना गया है यूएनएससी के द्वारा, वो है अल्बेनिया, ब्राजील, गैबोन, घाना और यूएई। तो इनको चुना गया है by the 75th session of the General Assembly. तो ये क्वेश्चन भी आपका एक ये बनता है कि किस असेंबली मीन्स कौन से सेशन के द्वारा इनको चुना गया है। तो आपका आंसर होगा 75th session of the General Assembly. और उसके बाद एक और क्वेश्चन बनता है इसी क्वेश्चन के अंदर कि इन्हें एज अ परमानेंट मेंबर चुना गया है कि नॉन परमानेंट मेंबर्स। तो आपका आंसर क्या होगा? Non permanent members. इन पांचों कंट्रीज को यूएनएससी के द्वारा as a non permanent members चुना गया है for the term period of 2022 से लेके 2023। तो ये क्वेश्चन इस बेसिक इंफॉर्मेशन के अंदर बनते हैं। तो कैसे बहुत सारे क्वेश्चन और ज्यादा बनते जाएंगे वो भी मैं आपको बताऊंगी, तो समझिए और इस करंट अफेयर के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन अच्छे से समझने की और याद करने की कोशिश कीजिए। तो उसके बाद ये बोला गया है कि ये जो पांच नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं, यानी कि ये जो पांच कंट्रीज चुनी गई हैं यूएनएससी के द्वारा, ये किसकी सीट्स लेने वाली हैं? तो ये लेने वाली हैं पंद्रह मेंबर बॉडी की सीट्स, मींस रिप्लेस करने वाली है इन सीट्स को। अब यहाँ पर एक वर्ड यूज हुआ है फिफ्टीन मेंबर बॉडी, तो इसके बारे में मैं आपको बताऊंगी क्योंकि इससे रिलेटेड भी आपको क्वेश्चंस आपके examinations में आ सकते हैं। तो आपको ये पता होना चाहिए कि फिफ्टीन मेंबर ऑफ यूएनएससी किसे कहा जाता है। ये इसके अंदर पांच परमानेंट मेंबर्स होते हैं, मींस पांच ऐसे परमानेंट मेंबर्स होते हैं जिनके पास वीटो विल्डिंग मेंबर्स की पावर होती है। साथ के साथ दस ऐसे नॉन परमानेंट मेंबर्स होते हैं जो कि चुने जाते हैं ऑन द रीजनल ग्रुप्स के बेसिस पे, क्योंकि ये जो दस नॉन परमानेंट मेंबर है वो यूज किए जाते हैं फॉर द ज्योग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन। तो इन्होंने काफी अच्छी ये स्ट्रेटजी अपनाई अपनाई है कि ज्योग्राफिक रिप्रेजेंटेशन को भी पूरा किया जाए और साथ के साथ मेंबर्स भी चुने जाएं। तो ये क्या करते हैं, जो इलेक्शन है, जो सीट एलोकेट करते हैं वो रीजनल ग्रुप्स के बेसिस पे करते हैं, जिससे इनके दोनों ये जो मोटिव है वो कंप्लीट हो जाते हैं। उसके बाद आपको एक क्वेश्चन इसके अंदर एक और अराइज होता है कि who are the permanent members of UNSC. तो ये बेसिक क्वेश्चन बनता है। अगर आपको अभी नॉन परमानेंट मेंबर्स का पता चल गया है तो आपको ये भी पता होना चाहिए यूएनएससी का परमानेंट मेंबर्स कौन है। तो इनके परमानेंट मेंबर्स हैं China, France, Russia, the United Kingdom and United States. तो ये क्या है, परमानेंट मेंबर्स हैं। उसके बाद नॉन परमानेंट मेंबर्स की बात करें तो इसके अंदर भी अलग अलग मेंबर्स आते हैं, जैसे कि एग्जिस्टिंग मेंबर्स कौन है यूएनएससी के नॉन परमानेंट मेंबर्स कैटेगरी के अंदर। तो इनके एग्जिस्टिंग मेंबर्स हैं इंडिया, आयरलैंड, कीनिया, मैक्सिको और नॉर्वे, जिनका टर्म पीरियड है दिसंबर इकतीस 2021 तक। और उसके बाद न्यूली इलेक्टेड मेंबर्स कौन से हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया कि नए नए इलेक्ट किए गए हैं पांच मेंबर्स इनके नॉन परमानेंट पोजीशंस के लिए, वो हैं अल्बेनिया, ब्राजील, गाबोन, घाना और यूएई। और इनका टर्म पीरियड स्टार्ट होगा जनवरी एक 2022 से। उसके बाद इसके अंदर एक और कैटेगरी आती है जो है वेकेटिंग मेंबर्स। वेकेटिंग मेंबर्स कौन है यूएनएससी के नॉन परमानेंट मेंबर्स के अंदर, वो है Estonia, Niger, Saint Vincent, Grenadines, Tunisia and Vietnam. तो इनका जो टर्म पीरियड है वो इकतीस दिसंबर 2021 को खत्म हो जाएगा। इनकी जो पोजीशन है वो पूरी तरीके से खाली होगी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि ये जो पोजीशन खाली होंगी इनकी जगह पे आएंगे जो नए पांच मेंबर्स चुने गए हैं यूएनएससी के द्वारा। तो वैकेटिंग मेंबर्स की पोजीशन पे कौन मेंबर्स आने वाले हैं, जो न्यूली इलेक्ट हुए हैं मेंबर्स वो।
अब इसके बारे में बात करते हैं, इनको इलेक्ट तो किया गया लेकिन हमें ये भी पता होना चाहिए कि इनका इलेक्शन प्रोसेस किस टाइप का होता है, यानी कि यूएनएससी इलेक्शन प्रोसीजर कैसे अपना कैरी ऑन करती है। तो इनका जो इलेक्शन प्रोसीजर है वो पूरा बेस्ड होता है रीजनल रिप्रेजेंटेशन के ऊपर, जिसमें हर एक कैंडिडेट को रिक्वायर है कि two third majority of general assembly का वोट उसे मिल सके। अगर टू थर्ड मेजोरिटी वोट उसे मिल रहा है जनरल असेंबली से तो वो चुना जाता है और वो वोट जीत जाता है। अब इसमें हम एक और कैटेगरी के बारे में पढ़ेंगे जिसमें है रीजनल डिस्ट्रीब्यूशन के। रीजनल डिस्ट्रीब्यूशन के बेसिस पे कैसे सीट एलोकेट की जाती हैं। तो 10 नॉन परमानेंट मेंबर्स होती हैं, उनको सीट्स कुछ इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट की जाती हैं, जिनमें से 5 सीटें दी जाती हैं अफ्रीकन एंड एशियन स्टेट्स को, एक सीट प्रोवाइड की जाती है ईस्टर्न यूरोपियन स्टेट्स को, 2 सीट्स प्रोवाइड की जाती है Latin American and Caribbean states को, 2 सीट्स प्रोवाइड की जाती है western European and other states को। तो इस तरीके से जो है रीजनल डिस्ट्रीब्यूशन की जाती है between the 10 non permanent seats. Distribution of 2021 election की बात करें तो इसमें किस तरीके से जो सीट्स हैं वो डिस्ट्रीब्यूट की गई हैं। इनमें से 3 सीट जो कि प्रोवाइड की गई हैं अफ्रीकन एंड एशियन स्टेट्स में से गबोन, घाना और यूएई को, और एक सीट डिस्ट्रीब्यूट की गई है लैटिन अमेरिकन कैरेबियन ग्रुप में से ब्राजील को, एक सीट प्रोवाइड की गई है ईस्टर्न यूरोपियन ग्रुप में से अल्बेनिया को। तो इस तरीके से जो डिस्ट्रीब्यूशन है 2021 के इलेक्शन की की गई है। अब एक्सेप्शन की बात करते हैं कि अगर कभी ये इलेक्शन इस टाइप से ना हो और कुछ और ऐसे चांसेस और कुछ ऐसे केसेस आ जाए जिसमें ये पूरा प्रोसीजर काम ना करे, तो उस समय क्या करना चाहिए। तो उस समय क्या होते हैं, अगर कोई भी कंट्री एक से ज़्यादा और वो एक सीट पर्टिकुलर एक रीजनल सीट के लिए लड़ रही है, आपस में कम्पीट कर रही है, तो उनको ये डिसीजन दिया जाता है कि वो म्यूचुअली डिसाइड करें कि वो आपस में वो जो सीट है वो स्प्लिट करें। बट अभी तक ऐसे कोई केस देखने के लिए नहीं मिला है इसके रिलेटेड। सिर्फ और सिर्फ 2016 की बात है जब इटली और नीदरलैंड्स ने ये पर्टिकुलर एक्सेप्शन का केस अप्लाई किया था अपनी सीट के ऊपर, जहां पर उन्होंने म्यूचुअल डिस्कशन की, जिसके बाद उन्होंने अपनी जो 2017 और 18 का टर्म पीरियड की सीट थी उसको आपस में स्प्लिट किया। तो उस समय ये एक्सेप्शन का केस देखने के लिए मिला था। अब उसके बाद मैं आपको बताती हूँ, इस करंट अफेयर में हमने काफी बार यूएनएससी टर्म का इस्तेमाल किया है, तो आपको इसके बारे में फुल इंफॉर्मेशन में पता होना चाहिए, क्योंकि एग्जामिनेशन में ज्यादा से ज्यादा जो टर्म यूज की जाती है करंट अफेयर में उसके बारे में पूछना तो एकदम परमानेंट होता है कि वो आपसे पूछा ही पूछा जाता है। तो यूएनएससी की आपको सबसे पहले फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, जो कि है यूनाइटेड नेशन Security Council. और ये बेसिकली क्या है, ये एक तरह की इकलौती यूएन बॉडी है जो कि लीगली बाइंड करती है सारे डिसीजन, जैसे कि इम्पोजिंग सैंक्शंस के रिलेटेड और साथ के साथ ऑथराइजिंग यूज ऑफ फोर्स के रिलेटेड। तो इसके रिगार्डिंग जितने भी लीगल डिसीजंस है वो बाइंड किए जाते हैं यूएनएस के एससी के द्वारा। इनकी स्टैब्लिशमेंट 1945 में हुई थी। हेडक्वार्टर्स है इनके न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट्स में। तो ये जो बेसिक दो इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बताई है कि इनकी स्टैब्लिशमेंट कब हुई थी और इनके हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि ये आपको ये एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्योंकि हम एक्सपेक्ट नहीं करते कि इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, लेकिन इस टाइप के ही क्वेश्चन जो है आपको पूछे जाते हैं, तो आपको ये छोटी से छोटी चीज़ों पर ध्यान रखना पड़ता है। अब इसकी प्रेसिडेंसी की बात करते हैं तो इसकी प्रेसिडेंसी पर्टिकुलर एक कंट्री के पास नहीं होती। जो इसके मेंबर्स होते हैं वो हर महीने अलग-अलग मेंबर्स इसके जो है इसकी प्रेसिडेंसी को आगे फॉरवर्ड करते हैं, मतलब इसकी प्रेसिडेंसी संभालते हैं। तो हर महीने कोई ना कोई कंट्री जो कि इसकी मेंबर है उसकी प्रेसिडेंसी को संभालती है। और ये जो ऑर्डर है जिस टाइप के मतलब ये सीक्वेंस चलता है वो अल्फाबेटिकली फॉर्म में चलता है। मीन्स जिस कंट्री का नेम ए से शुरू होगा उस कंट्री का पहले नंबर आएगा कि इसकी प्रेसिडेंसी को संभाले, जिसका जेड से शुरू शुरू होता है वो लास्ट में इसको करेगी। तो इस टाइप से जो है सीक्वेंस चलता है। सब आपको पता चल गया है कि किस टाइप के क्वेश्चंस आपको एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं और कैसे कैसे Current Affairs को आपको याद करना है। तो इस बात को, इस वीडियो को आपने ध्यान से सुनना है और जितने भी क्वेश्चंस मैंने आपको पूछे हैं और बताए हैं उनके आंसर्स लिखने हैं, वो क्वेश्चंस आपने लिखने हैं और याद करने हैं और रिवाइज करने हैं, ताकि आपको किसी भी तरीके की डिफिकल्टी ना आए आपके एग्जामिनेशंस के टाइम पे। सो, ये थी अपडेट आज के करंट अफेयर के बारे में। अगर आपको ऐसे ही अपडेट चाहिए गवर्नमेंट जॉब के बारे में आपके फोन पे, तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना ना भूलें। साथ के साथ विजिट कीजिए हमारी ऑफिशियल वेबसाइट, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, और एनरोल कीजिए हमारे कोर्सेज को। और अगर किसी और टाइप का क्वेश्चन आपको इस करंट अफेयर के रिलेटेड आपके माइंड में आ रहा है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या बता सकते हैं। और अगर आपको किसी भी टाइप की डिफिकल्टी हो रही है या फिर किसी भी टाइप की क्वेरी है तो आप हमें उसे भी कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.